Hello students, welcome in the online classes of MDN School Kalayat. As you know, we are on fourth lesson of history of 10th class. आज हम फोर्थ लेसन पढ़ेंगे। उन्नीसवीं शताब्दी 1815 से 1914 तक। उन्नीसवीं सदी में दुनिया तेज़ी से बदलने लगी। आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और तकनीकी कारकों ने पूरे के पूरे समाजों की कायापलट कर दी। किसके कारण? नई तकनीकी के कारकों के कारण और विदेशी संबंधों के नए ढर्रे में डाल दिया। अर्थशास्त्रियों ने अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विनिमय में तीन तरह की गतियों या प्रवाहों का उल्लेख किया। इनमें पहला प्रवाह व्यापार का होता है, जो 19वीं सदी के मुख्य रूप से वस्तुओं जैसे कपड़ा या गेहूँ आदि के व्यापार तक ही सीमित था। दूसरा श्रम का प्रवाह होता है, इसमें लोग काम या रोजगार की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तीसरा प्रवाह पूंजी का होता है, जिसे अल्प मतलब थोड़े समय या लंबे अवधि के लिए दूर दराज के इलाकों में निवेश कर दिया जाता है, मतलब पूंजी को लगाया जाता है। ये तीनों तरह के प्रवाह एक दूसरे से जुड़े हुए थे और लोगों के जीवन को प्रभावित करते थे। कभी-कभी इन कारकों के बीच मौजूद संबंध टूट भी जाते थे। उदाहरण के लिए वस्तुओं या पूंजी की आवाजाही के मुकाबले श्रमिकों की आवाजाही प्राय पर क्या था, ज़्यादा शर्तें और बंदिशें लगाई जाती थी। किस पर? मजदूरों के आने जाने पर। फिर भी यदि हम इन तीन प्रवाहों का एक साथ अध्ययन करें तो 19वीं सदी की विश्व अर्थव्यवस्था को ज़्यादा अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आइए हम अर्थव्यवस्था को विस्तार से पढ़ें। इस विषय को समझने के लिए सबसे पहले औद्योगिक यूरोप में खाद्य उत्पादन और उपभोग के बदलते रुझानों पर विचार करें तो बेहतर होगा। सामान्य रूप से सभी देश भोजन के मामले में आत्मनिर्भर होने का प्रयास करते हैं, लेकिन 19वीं सदी के ब्रिटेन की बात अलग थी। अगर उस समय ब्रिटेन खाद्य आत्मनिर्भरता के रास्ते पर चलता तो वहाँ के लोगों का जीवन स्तर गिर जाता और सामाजिक तनाव फैलता। आइए देखें कि इस आशंका के पीछे क्या कारण थे। अठारहवीं सदी के आखिरी दशकों में ब्रिटेन की आबादी तेज़ी से बढ़ने लगी थी। मतलब कहने का अर्थ है ब्रिटेन की जनसंख्या तेज़ी से बढ़ने लगी थी। नतीजा, देश में भोजन की मांग भी बढ़ी। जैसे जैसे शहर फैले और उद्योग बढ़ने लगे और कृषि उत्पादों की मांग बढ़ने लगी। किसके कारण? उद्योग बढ़ने के कारण कृषि उत्पाद महंगे होने लगे। दूसरी तरफ बड़े भूस्वामियों के दबाव में सरकार ने मक्का के आयात पर पाबंदी लगा दी। किसके कहने पर? भूस्वामियों के कहने पर। जिन कानूनों के सहारे सरकार ने पाबंदी लागू की थी, उन्हें कॉर्न लॉ कहा जाता है। खाद्य पदार्थों की ऊँची कीमतों से परेशान उद्योगपतियों और शहरी बाशिंदों ने सरकार को मजबूर कर दिया कि वह कॉर्न लॉ को फ़ौरन समाप्त कर दे। जो कॉर्न लॉ कानून बनाया था, उसको क्या है, ख़त्म कर दें। और कॉर्न लॉ के निरस्त हो जाने के बाद बहुत कम कीमत पर खाद्य पदार्थों का आयात किया जाने लगा। आयातित खाद्य पदार्थों की लागत ब्रिटेन में पैदा होने वाले खाद्य पदार्थों से कम थी। फलस्वरूप ब्रिटिश किसानों की हालत बिगड़ने लगी, क्योंकि वे आयातित माल की कीमत का मुकाबला नहीं कर सकते थे और विशाल भूभागों पर खेती बंद हो गई थी। बड़े भागों पर हजारों लोग बेरोजगार हो गए और गाँव से उजड़कर वे या तो शहरों में या दूसरे देशों में जाने लगे। आइए हम जब खाद्य पदार्थों जब खाद्य पदार्थों की कीमतों की में गिरावट आई तो ब्रिटेन में उपभोग का स्तर बढ़ गया। उन्नीसवीं सदी के मध्य से ब्रिटेन की औद्योगिक प्रगति काफ़ी तेज़ रही, जिससे लोगों की आय में वृद्धि हुई। किसके कारण? औद्योगिक प्रगति के कारण। और इससे लोगों की ज़रूरतें बढ़ी, खाद्य पदार्थों का और भी ज़्यादा मात्रा में आयात होने लगा। पूर्वी यूरोप, रूस, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया दुनिया के हर हिस्से में ब्रिटेन का पेट भरने के लिए ज़मीनों को साफ़ करके खेती की जाने लगी। खेती के लिए ज़मीन को साफ़ कर देना ही काफ़ी नहीं था। खेती हर इलाकों को बंदरगाहों से जोड़ने के लिए रेलवे की भी ज़रूरत थी, क्योंकि उसका खेती, उसका उत्पादों का आयात और निर्यात करना और ज़्यादा तादाद में माल ढुलाई के लिए नई गोदियाँ बनाना और पुरानी गोदियों को फैलाना ज़रूरी था। नई ज़मीनों पर खेती करने के लिए आवश्यक था कि दूसरे इलाकों के लोग वहाँ आकर बसें, यानी नए घर बनाना और नई बस्तियाँ बसाना ज़रूरी था। इन सारे कामों के लिए पूंजी और श्रम की ज़रूरत थी। इसके लिए लंदन जैसे वित्तीय केंद्रों से पूंजी आने लगी। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे जिन स्थानों पर मजदूरों की कमी थी, वहाँ लोगों को ले जाकर बसाया जाना, बसाया जाने लगा, यानी श्रम का प्रवाह होने लगा। उन्नीसवीं सदी में यूरोप के लगभग पाँच करोड़ लोग अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में जाकर बस गए। माना जाता है कि पूरी दुनिया में लगभग पंद्रह करोड़ लोग बेहतर अच्छे भविष्य की चाह में अपने घर बार छोड़कर दूर दूर के देशों में जाकर काम करने लगे थे।
अठारह सौ पचास, अठारह सौ नब्बे तक एक वैश्विक कृषि अर्थव्यवस्था सामने आ चुकी थी। इस घटनाक्रम के साथ ही श्रम विस्थापन रुझानों, पूंजी प्रवाह और पारिस्थितिक के और तकनीकी में गहरे बदलाव आ चुके थे। अब भोजन किसी आसपास के गाँव या कस्बे से नहीं, बल्कि हजारों मील दूर से आने लगा था। अब अपने खेतों पर खुद काम करने वाले किसान ही खाद्य पदार्थ पैदा नहीं कर रहे थे। अब यह काम ऐसे औद्योगिक मजदूर करने लगे थे जो संभवतः हाल हाल ही में वहाँ आए थे और ऐसे खेतों में काम कर रहे थे जहाँ महज एक पीढ़ी पहले संभवतः ठेठ जंगल रहे होंगे। खाद्य पदार्थों को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने के लिए रेलवे का इस्तेमाल किया जाता था। रेल का नेटवर्क इसी काम के लिए बिछाया गया था। मतलब क्या है, उस खाद्य पदार्थों का आयात और निर्यात करना और पानी के जहाज़ों से इसे दूसरे देशों में पहुँचाया जाता था। इन जहाज़ों पर दक्षिण यूरोप, एशिया, अफ्रीका और कैरिबियाई द्वीप समूह के मजदूर से बहुत कम वेतन पर काम करवाया जाता था। मतलब कम मजदूरी पर कर काम करवाया जाता था और बहुत छोटे पैमाने पर, बहुत छोटे पैमाने पर ही, लेकिन इसी तरह के नाटकीय बदलाव हम अपने ही यहीं पंजाब में भी देख सकते हैं। यहाँ ब्रिटिश भारतीय सरकार ने अर्ध रेगिस्तानी परती ज़मीनों को उपजाऊ बनाने के लिए नहरों का जाल बिछाया दिया ताकि निर्यात के लिए गेहूँ और कपास की खेती की जा सके। नई नहरों की सिंचाई वाले इलाकों में पंजाब के अन्य स्थानों के लोगों को लाकर यहाँ बसाया गया, जो ज़मीन वहाँ खाली पड़ी थी और उनकी बस्तियों को कैनाल कॉलोनी यानी नहर बस्ती कहा जाता था। भोजन तो सिर्फ एक उदाहरण मात्र है। कुछ ऐसी ही कहानी कपास की भी रही है, जिसकी दुनिया भर में बड़े पैमाने पर खेती की जाने लगी थी ताकि ब्रिटिश कपड़ा मिलों की मांग को पूरा किया जा सके। और रबड़ की कहानी भी इससे अलग नहीं है। विभिन्न चीज़ों के उत्पादन में विभिन्न इलाकों ने इतनी महारत हासिल की कर ली थी कि 1820 से 1914 के बीच विश्व व्यापार में 25 से 40 गुना वृद्धि हो चुकी थी। इस व्यापार में लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा प्राथमिक उत्पादों यानी गेहूँ और कपास जैसे कृषि उत्पादों तथा कोयले जैसे खनिज पदार्थों का था।
मांस उत्पादों के व्यापार में इस प्रक्रिया का अच्छा अंदाज़ा मिलता है। 1870 के दशक में अमेरिका से यूरोप को मांस का निर्यात नहीं किया जाता था। उस समय केवल ज़िंदा जानवर ही भेजे जाते थे, जिन्हें यूरोप ले जाकर ही काटा जाता था। लेकिन ज़िंदा जानवर बहुत ज़्यादा जगह घेरते थे। बहुत सारे तो लंबे सफ़र में ही मर जाते थे या बीमार पड़ जाते थे। बहुतों का वज़न गिर जाता था, कम हो जाता था या वे खाने के लायक नहीं रह जाते थे। इसी वजह से मांस खाना एक महँगा सौदा था और यूरोप के गरीबों की पहुँच से बाहर था। दूसरी तरफ़ ऊँची कीमतों के कारण मांस उत्पादों की मांग और उत्पादन भी कम रहता था। नई तकनीकी के आने पर यह स्थिति बदल गई। पानी के जहाज़ों में रेफ्रिजरेशन मतलब जो फ्रिज होते हैं, रेफ्रिजरेटर की तकनीक स्थापित कर दी गई और जिससे जल्दी खराब होने वाली चीज़ों को लंबी यात्राओं पर ले जाया जा सकता था। फ्रिज के द्वारा उनको सुरक्षित रखा जा सकता था। इसके बाद तो जानवरों को यात्रा से पहले ही मारा जाने लगा। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड सब जगह से जानवरों की बजाय उनका मांस ही यूरोप भेजा जाने लगा। इससे न केवल समुद्री यात्रा में आने वाला खर्चा कम हो गया, बल्कि यूरोप में मांस के दाम भी गिर गए और यूरोप के गरीबों को ज़्यादा विविधतापूर्ण खुराक मिलने लगी मतलब भिन्न भिन्न प्रकार की। पहले उनके पास सिर्फ़ आलू और ब्रेड होते थे, अब बहुत सारे लोगों के भोजन में मांसाहार और मक्खन व अंडे भी शामिल हो गया और जीवन स्थिति सुधरी तो देश में शांति स्थापित होने लगी और दूसरे देशों में साम्राज्यवादी मंसूबों को समर्थन मिलने लगा। आइए अब हम उन्नीसवीं सदी के आखिर में उपनिवेशवाद, उन्नीसवीं शताब्दी के आखिरी दशकों में व्यापार बढ़ा और बाज़ार तेज़ी से फैलने लगा। यह केवल फैलते व्यापार और संपन्नता का ही दौर नहीं था। हमें इस प्रक्रिया का के छाया पक्ष को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। व्यापार में इजाफे और विश्व अर्थव्यवस्था के साथ निकटता का एक परिणाम यह हुआ कि दुनिया के बहुत सारे भागों में स्वतंत्रता और आजीविका के साधन छीनने लगे और उन्नीसवीं सदी के आखिरी दशकों में यूरोपीय की विजयों से बहुत सारे कष्टदायक आर्थिक, सामाजिक और पारिस्थितिकीय परिवर्तन आए और औपनिवेशिक समाजों को विश्व अर्थव्यवस्था में समाहित कर लिया मतलब अर्थव्यवस्था में शामिल कर लिया। थैंक यू स्टूडेंट्स, आज हम यहीं पढ़ेंगे और आज आपका होमवर्क होगा, कोई तीन स्मॉल क्वेश्चन फ्रेम करेंगे।
Okay, thank you students. घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Have a nice day.